हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं miscellaneous exercise on chapter number 9 का क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं क्या है। If f is a function satisfying f of x plus y equal to f of x into f of y for all x and y belongs to natural values. उसने क्या कहा है, अगर हमारे पास एक फंक्शन हो f of x plus y equal to f of x into f of y, जो कि क्या करता है, सेटिस्फाई करता है सभी वैल्यूज को x y belongs to natural values, such that f of one equal to three, हमें एफ ऑफ वन जो गिवन है वो कितना गिवन है, थ्री गिवन है, एंड समेशन या sigma of x equal to one से लेके n, f of x equal to कितना होना चाहिए हमारा one twenty. Find the value of n, तो एन की वैल्यू हमने फाइंड आउट करनी है। समझो ध्यान से, क्वेश्चन के अंदर क्या गिवन है, हमें क्या करना है, ऐसी टर्म्स फाइंड आउट करनी है जो इस फंक्शन को सेटिस्फाई करती हो, ठीक है। फिर हमने ये देखना है कि उनमें कितनी टर्म का हम यूज करें कि उनका सम 120 आ जाए। तो इसका मतलब n is equal to find out करना है हमें, कितना होगा, n की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। सबसे पहले अपने फंक्शन के ऊपर चलो, सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग चीज़ यही है आपके लिए। तो देखो फंक्शन जो गिवन है हमें f of x plus y equal to f of x और एफ ऑफ वाई, ठीक है। सबसे पहले हमें क्या करना है, एफ ऑफ वन तो हमें गिवन है, मीन्स फर्स्ट टर्म हमें गिवन है थ्री है। सेकंड टर्म फाइंड आउट करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, f of two find out करना है। एफ ऑफ टू बनाने के लिए x भी वन होना चाहिए, y भी वन होना चाहिए। तो यहां पे क्या लिखेंगे, x equal to one and y equal to one के लिए। तो यहां पे क्या हो जाएगा, f of one plus one equal to f of one into में एफ ऑफ वन, y की जगह भी वन, x की जगह भी वन, क्लियर है। तो यहाँ पे क्या आ गया मेरा, f of two equal to कितना आ गया, एफ ऑफ वन की वैल्यू क्या है थ्री और एफ ऑफ वन की वैल्यू क्या है थ्री, थ्री थ्री जाके आ गया नाइन। तो एफ ऑफ टू आ गया मेरा कितना है नाइन। समझ में आ गई बात। अब मुझे f of three find out करना है। एफ ऑफ थ्री कैसे निकलेगा, वन प्लस टू करके, टू प्लस वन कर सकते हो या वन प्लस टू कैसे भी लिख सकते हो। तो यहां पे निकलेगा हमारा एफ ऑफ थ्री, ये था हमारा एफ ऑफ टू और एफ ऑफ वन हमें ऑलरेडी गिवन था। तो यहां पे एफ ऑफ थ्री निकालना है तो कैसे निकलेगा, एफ ऑफ वन इंटू में f of two, means x की जगह वन वाई की जगह टू पुट कर लिया। अब वैल्यू पुट करते हैं, देखते हैं क्या आता है। तो यहाँ पे एफ ऑफ वन की वैल्यू क्या थी थ्री इंटू एफ ऑफ टू अभी फाइंड आउट किया था नाइन, नाइन थ्री जाके आ गया ट्वेंटी सेवन। तो जो हमारी सीरीज बनी है वो क्या बनी है, थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन इस तरीके से।
अब उसने क्या कहा, ये एक हमारे पास सीरीज है और ये क्या है हमारी जीपी सीरीज। देखो ध्यान से, ये कैसी सीरीज है, जीपी सीरीज है हमारी थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन। इसमें फर्स्ट टर्म क्या है, a is equal to three, common ratio क्या है, second term divided by first term, nine by three करेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन, तो आर की वैल्यू भी क्या आ गई हमारी थ्री, आर की वैल्यू थ्री आ गई, ए की वैल्यू थ्री आ गई। हमें सम कितना चाहिए, ध्यान से देखो उसने क्या गिवन है, क्वेश्चन के अंदर गिवन है हमें sigma x equal to one से लेके n f of x equal to कितना होना चाहिए वन ट्वेंटी। तो मतलब S of n is equal to क्या होना चाहिए हमारा वन ट्वेंटी। हमें अब सम का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, इनकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो सम का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, लगा लो यहाँ पे a into S of n is equal to a into r की power n minus one upon में r minus one. S of n कितना होना चाहिए वन ट्वेंटी, पुट कर लो वन ट्वेंटी इक्वल टू ए क्या है हमारी फर्स्ट टर्म क्या है थ्री, कॉमन रेशो क्या है ये भी थ्री, थ्री की power n minus one upon में थ्री माइनस वन। क्लियर। अब यहां से एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, बस हो जाएगा क्वेश्चन। तो यहाँ पे देखो क्या आ गया, one twenty equal to three into three की power n minus one upon में थ्री माइनस वन क्या हो गया टू। अब टू यहाँ मल्टीप्लाई में आएगा, थ्री डिवाइड में आएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा one twenty multiply two divided by three is equal to three की power n minus one. Clear, three one जा थ्री, फोर्टी पे गया, फोर्टी टू जा क्या हो गया eighty is equal to three की power n minus one. Minus one को लेफ्ट हैंड साइड लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा eighty one is equal to three की पावर एन। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं थोड़ा सा। 81 को हम कितने की पावर, 3 की पावर कितनी लिख सकते हैं, 3 की पावर 4 81 होता है, 3 की मल्टीप्लाई 4 टाइम्स करेंगे तो 81 आएगा, इज इक्वल टू 3 की पावर एन। कंपेयर कर लो तो एन इज इक्वल टू क्या आ गया 4 terms. This is the answer. अगर हम इस जीपी सीरीज की 4 टर्म यूज करेंगे तो उनका सम कितना होगा 120। आप करके देख सकते हैं, आपको क्लियरली आपको पता भी लग जाएगा। आई होप क्वेश्चन आपको समझ में आ गया है। बिल्कुल सिंपल था, फंक्शन में उलझने की जरूरत नहीं है, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। Nexa classes आपके साथ है फुल सपोर्ट में। कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगे तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, लाइक करें, शेयर करें, बहुत सारा शेयर जरूर करें। बस यही एक सपोर्ट चाहिए आपसे और कुछ नहीं, बाकी मैं आपके सपोर्ट के लिए रेडी हूँ। Thank you student for your love and support for this channel. Thanks.